UFC 284 में Islam Makhachev और ALEXANDER VOLKANOVSKI के बीच में सुपर फाइट होने वाली है, जहां पर ALEXANDER VOLKANOVSKI जो फेदरवेट चैंपियन है वो फाइट करेंगे लाइट वेट किंग के साथ जो है Islam Makhachev. और यहां पर दोनों कैंप के अंदर से मसालेदार न्यूज और इंफॉर्मेशन निकल कर आ रही है और ये इंफॉर्मेशन निकल कर आती है इंटरव्यू में से। अब अलग-अलग फाइटर्स अपना ओपिनियन तो दे ही रहे हैं जिनकी बातें हम कर रहे हैं, लेकिन यहां पर ALEXANDER VOLKANOVSKI ने हमें बताया है कि मैं कुछ प्लान कर रहा हूं और ये प्लान अगर मेरा एग्जीक्यूट हो जाएगा तो मैं जीत जाऊंगा। यानी कि ALEXANDER VOLKANOVSKI ने कहा I will take some risk, यानी कि मैं रिस्क लेने वाला हूं और इस, इस रिस्क की वजह से मैं, मैं जो है वो Islam Makhachev को फिनिश करूंगा, यानी कि रिस्क लेके फिनिश करूंगा। ये बात कही है ALEXANDER VOLKANOVSKI ने। क्यों कही है, इसके पीछे रीजन क्या है और उनका प्लान क्या है, यानी कि ALEXANDER VOLKANOVSKI ने जो प्लान बनाया है Islam Makhachev के खिलाफ वो बाकी फाइट से कैसे अलग है उनकी प्लानिंग से, इन सब के बारे में ALEXANDER VOLKANOVSKI ने बात की है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हौसला बढ़ाए, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए क्योंकि एक भी वीडियो आप लोग मिस नहीं करना चाहेंगे। तो चलिए ALEXANDER VOLKANOVSKI का प्लान क्या है देख लेते हैं। देखिए ALEXANDER VOLKANOVSKI ने कहा I feel like I am gonna catch him, यानी कि मुझे लगता है कि मैं Islam Makhachev को नॉकडाउन कर सकता हूं किसी भी मोमेंट में, क्योंकि मैं उसे कैच करूंगा फीट के ऊपर। I know I want to capitalise on the feet. Usually when I am fighting other guys I know their chances are more likely to be a puncher's chance, so I have got more of a safety net on the feet. Can't take too much many risk, I will take some risk now. यानी कि उन्होंने कहा कि मैं दूसरे फाइटर्स के खिलाफ जब फाइट करता हूं, जैसे उन्होंने मैक्स होलोवे के खिलाफ या रोड्रिगेज के खिलाफ और बाकी सभी फाइटर्स के खिलाफ जब फाइट की, ब्रायन ओर्टेगा के खिलाफ, तो उनको लगा था कि मेरे जितने भी फाइटर्स रहे हैं, अपोनेंट रहे हैं, उनका चांस रहता है पंचर चांस, यानी कि मुझे खतरा रहता है उनकी स्ट्राइकिंग से, इसीलिए मैं स्ट्राइकिंग के अंदर ज्यादा रिस्क नहीं लेता। मैं स्ट्राइकिंग के अंदर अच्छा परफॉर्म तो करता हूं वहां पर भी, लेकिन बिना किसी रिस्क लिए। लेकिन यहां पर मुझे कोई दिक्कत है ही नहीं क्योंकि मुझे Islam Makhachev की स्ट्राइकिंग से कोई भी खतरा नहीं है, इसलिए इस फाइट के अंदर मैं स्ट्राइकिंग के अंदर रिस्क लेने वाला हूं। आगे लिखा but I still have a bit of safety net around it, I will take risk with this one, I will have a safety net but I need capitalize on the feet. यानी कि यहां पर मैं Islam Makhachev के खिलाफ जो है स्ट्राइकिंग के अंदर सेफ्टी भी रखूंगा, लेकिन मुझे यह पता है कि मुझे मौका नहीं चूकना है, क्योंकि अगर मैंने स्ट्राइकिंग के अंदर मौका चूक दिया, यानी कि अगर मैं चूक गया मौके को, तो उसके बाद मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए जीतना। क्योंकि उन्होंने आगे कहा I don't want to let rounds taken away from me, यानी कि मैं नहीं चाहता कि Islam Makhachev जो है मुझे टेक डाउन करे और ग्राउंड कंट्रोल टाइम से राउंड ले जाए। इसीलिए जब स्ट्राइकिंग गेम चल रहा होगा राउंड की शुरुआत में ही, तो मुझे उस मोमेंट को कैपिटलाइज करना पड़ेगा और मुझे स्ट्राइकिंग के अंदर ही राउंड्स की शुरुआत में ही नॉकडाउन करना पड़ेगा। आगे लिखा that's why I feel I am going to finish the fight, यानी कि ALEXANDER VOLKANOVSKI ने कहा कि मैं रिस्क नहीं ले सकता हूं बिल्कुल भी, पांच राउंड की फाइट बेशक होगी, लेकिन यहां पर ALEXANDER VOLKANOVSKI ने अपने गेम प्लान का हिंट बिल्कुल साफ दे दिया। उन्होंने कहा कि मैं जो है ये रिस्क नहीं लूंगा कि मुझे टेक डाउन किया जाए और मेरे से राउंड्स जीतता रहे Islam Makhachev, इसलिए चाहे पहला राउंड हो, चाहे दूसरा हो, चाहे तीसरा हो या चौथा पांचवा चैंपियनशिप राउंड हो, मैं शुरुआत से ही ये कोशिश करूंगा कि मैं स्ट्राइकिंग के अंदर फिनिश करूं। और फिनिश इसलिए होगी क्योंकि मैं रिस्क लेने वाला हूं, यानी कि आप मुझे एक अलग ही लेवल की स्ट्राइकिंग करते हुए देख सकते हैं। ALEXANDER VOLKANOVSKI ने यहां पर साफ स्पष्ट कह दिया है कि आप लोग रेसलिंग रेसलिंग करते रह जाओ, लेकिन मैं रिस्क लेकर फिनिश करने की कोशिश करूंगा स्ट्राइकिंग में। और ऐसा ALEXANDER VOLKANOVSKI कर भी सकते हैं क्योंकि उनकी स्ट्राइकिंग अलग लेवल की है। सबसे तगड़ा आप जो है बॉक्सर किसको मानते हो? आप या तो मानते हो डस्टिन पोरिये को, या फिर सबसे तगड़ा फाइटर बॉक्सिंग के उसमें आप मानते हो मैक्स होलोवे को। और मैक्स होलोवे को वन साइडेड यानी कि तीन फाइट हरा रखी है और अनडिफीटेड है यहां पर वोल्कानोव्स्की। तो यह बिल्कुल पॉसिबल हो सकता है कि जैसा प्लान वोल्कानोव्स्की अपना बता रहे हैं कि वो फीट के ऊपर स्ट्राइकिंग के अंदर रिस्क लेके फिनिश करे फाइट को और Islam Makhachev को नॉकडाउन करके या फिर कहें कि फिनिश करें टीकेओ से, तभी बात बनेगी। क्योंकि जब तक रिस्क नहीं लेंगे, जब तक मौके क्रिएट नहीं करेंगे, तो Islam Makhachev उनको टेक डाउन करेगा ही करेगा और उनसे राउंड छीनकर लेगा ही लेगा। तो आप लोगों को क्या लग रहा है कि वोल्कानोव्स्की का ये गेम प्लान Islam Makhachev के खिलाफ वर्क करेगा या नहीं करेगा? क्योंकि वो भी चैंपियन है, वो भी आज तक हारे नहीं है, तो वो जो सोचकर आएंगे उसके लिए एक प्रॉपर गेम प्लान बनाकर आएंगे। लेकिन दूसरी तरफ है अनब्रेकेबल फोर्स हबीब और उसकी टीम और उनके चैंपियन Islam Makhachev. तो UFC 284 में किसका सिक्का चलने वाला है? क्या ALEXANDER VOLKANOVSKI की ये चाल चलने वाली है कि स्ट्राइकिंग के अंदर रिस्क लेके फिनिश करो, मामला खत्म, दोनों बेल्ट अपने पास, या फिर Islam Makhachev के सामने वोल्कानोव्स्की का कोई गेम प्लान नहीं चलने वाला? नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, क्योंकि इस वीडियो के अंदर कमेंट जरूर करना है और इस वीडियो को हाईएस्ट लाइक्ड वीडियो हमें बनाना है। हमें, हम इस वीडियो के लाइक का टारगेट रखते हैं 1000। तो अगर आप देखते हैं कि आपकी इस प्यारी वीडियो पर 1000 लाइक नहीं हुए और आप फैन हैं ALEXANDER VOLKANOVSKI Islam Makhachev के, तो लाइक करके कमेंट जरूर करें और इस वीडियो को शेयर जरूर करें और अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें कि वोल्कानोव्स्की से सहमत है या हबीब भी तैयार बैठा है कि आप रिस्क लीजिए, रिस्क से इश्क कर देंगे, यानी कि हम आपको सबमिट कर देंगे। बताइए क्या है आपका सोचना, कमेंट में, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। टेक केयर, अगली वीडियो में मिलता हूं, ख्याल रखिए अपना।